एवरीवन, मैं hemant sahu, मेरे YouTube channel hemant sahu's study circle में आपका स्वागत करता हूं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कक्षा 10वीं के पहले अध्याय के यह छठवीं क्लास है और अंतिम क्लास है। इसमें हम कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे और इन महत्वपूर्ण प्रश्नों में पहला क्वेश्चन है रासायनिक अभिक्रिया की दर। क्या होती है रासायनिक अभिक्रिया की दर? यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है अभिकारकों व उत्पाद का सांद्रण बटे समयांतराल। अब इसको परिभाषा के रूप में अगर परिवर्तित करना है तो हम क्या बोलेंगे? किसी रासायनिक अभिक्रिया की दर उसकी इकाई समयांतराल में अभिकारक और उत्पाद के सांद्रण में होने वाले परिवर्तन के बराबर होती है। मतलब एक निश्चित समय में जब किसी अभिकारक और उत्पाद का सांद्रण जितना भी होगा वो क्या होगा? बराबर होगा, तब उसे क्या कहा जाएगा? रासायनिक अभिक्रिया की दर या रेट ऑफ रिएक्शन। मतलब हमारी जो अभिक्रिया है वो किस दर से संपन्न हो रही है, स्पीड क्या है उसकी। ठीक है, ये हो गई परिभाषा। किसी रासायनिक अभिक्रिया की दर उसकी इकाई समयांतराल में अभिकारक व उत्पाद के सांद्रण में जो परिवर्तन हो रहा है उसके क्या होती है? बराबर होती है। ठीक, अब इसकी होती है क्या इकाई? क्या होती है इकाई? इकाई होती है, अब देखो अभिकारक हैं तो पदार्थ हुआ, और पदार्थ को हम किस में मापते हैं? मोल में। और चूंकि ये लिक्विड के रूप में है अगर, तो इन्हें क्या बोलेंगे हम? मोल प्रति लीटर। और समय अंतराल को, समय का मात्रक क्या है? सेकंड, तो हम इसे क्या बोलेंगे? सेकंड में या मिनट में। ठीक है, या फिर हम बोल सकते हैं कि मोल प्रति लीटर प्रति second, mole litre inverse second inverse. ये क्या हो गया? <clears throat> अभी रासायनिक अभिक्रिया की दर की जो है इकाई, उसका क्या हो गया? ये मात्रक हो गया या उसकी इकाई हो गई। ठीक है, इसके रूप में इसको दर्शाया जाता है। अब लेकिन इससे संबंधित क्वेश्चन आता है रासायनिक अभिक्रिया की दर क्या है, तो परिभाषा लिखकर उसकी इकाई लिखकर प्रभावित करने वाले कारक लिखिए। तो पहला कारक क्या है? जो अभिकारक होते हैं उन अभिकारकों का की जो क्या होती है? सांद्रता होती है। मतलब <clears throat> जो अभिकारक हैं वो किसी विलयन में किस मात्रा में घोले गए हैं, उनके घुलने का प्रतिशत क्या है, विलेय की मात्रा क्या है, और जो विलेय अणु है विलायक की मात्रा क्या है, कुल मिला के जो विलयन है वो उसकी डेंसिटी या सांद्रता क्या है उस पर निर्भर करता है। दूसरा क्या है, दूसरा है ताप। कोई भी रासायनिक अभिक्रिया की जो दर होती है वो ताप बढ़ाने पर हमेशा क्या होगी? बढ़ेगी। सांद्रता भी अगर अधिक होगी तो उसकी अभिक्रिया की दर घटेगी। अब सांद्रता कम होने पर अभिक्रिया की दर बढ़ेगी। ठीक है, ध्यान रखना कि सांद्रता जितनी कम होगी अभिक्रिया की दर उतनी अधिक होगी। रासायनिक अभिक्रिया की दर का ताप जितना अधिक होगा अभिक्रिया की दर उतनी ही तीव्र होगी। अगला जो है वो क्या है? दाब। रासायनिक अभिक्रिया पर जो है दाब लगाने पर अभिक्रिया में भी परिवर्तन होता है। अगला क्या है? उत्प्रेरक। तो किसी भी अभिक्रिया में उत्प्रेरकों का महत्वपूर्ण योगदान होता है, अर्थात अभिक्रिया में उत्प्रेरक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जो धनात्मक उत्प्रेरक होते हैं वो अभिक्रिया को क्या की दर को क्या कर देते हैं? बढ़ा देते हैं। और जो ऋणात्मक उत्प्रेरक होते हैं वो अभिक्रिया की दर को क्या कर देते हैं? घटा देते हैं। ठीक है, तो उत्प्रेरक भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अगला क्या है? जो अभिकारक होते हैं उनकी प्रकृति क्या होती है? वो ठोस हैं, द्रव हैं, गैस हैं या विलयन के रूप में हैं, कितने कठोर हैं, कितने कम कठोर हैं, कितना उनका क्वथनांक है, कितना उनका गलनांक है, ये सब उनकी प्रकृति पर निर्भर करता है। ठीक है, तो अभिक्रिया की दर इस पर भी निर्भर करती है। अगला क्या है? पृष्ठीय क्षेत्रफल, मतलब वह अभिकारक कितना ज़्यादा, कितना कम, कितना अधिक स्थान घेरते हैं, यह उनके पृष्ठीय क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। रासायनिक अभिक्रिया की दर पृष्ठीय क्षेत्रफल पर भी निर्भर करती है। और एक और है जो क्या है आपका विकिरण का प्रभाव, कि अभिक्रिया में किस तरीके का रेडिएशन या विकिरण होता है। कई बार विकिरण के प्रभाव के कारण अभिक्रियाएँ जल्दी हो जाती हैं, तीव्रता से हो जाती हैं। ठीक है, तो ये कुछ महत्वपूर्ण कारक थे अभिकारकों की सांद्रता, ताप, दाब, उत्प्रेरक, प्रकृति, पृष्ठीय क्षेत्रफल और विकिरणों का प्रभाव। ये क्या हो गया आपका रासायनिक अभिक्रिया को प्रभावित करने वाले क्या हो गए कारक। ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है? संक्षारण।
संक्षारण क्या है? जब वायु, जल या नमी से क्रिया करके जो धातुएं होती हैं वह उनकी सतह पर एक परत का निर्माण करने शुरू कर देती हैं, जिससे धातुओं धीरे धीरे क्या होती हैं, नष्ट होना शुरू हो जाती हैं। इसे संक्षारण की क्रिया भी कहा जाता है। यह प्रश्न जो है आपने नौवीं कक्षा में भी पढ़ा हुआ है कि संक्षारण क्या है। तो धातुओं का वायु, जल या नमी की उपस्थिति में क्रिया करके शनैः शनैः या धीरे धीरे नष्ट होना क्या है, संक्षारण की क्रिया कहलाता है। उदाहरण के रूप में हम देखें तो four F E plus three O two मतलब लोहे या आयरन के चार अणु और ऑक्सीजन के तीन अणु जब कुछ मात्रा में जल या नमी के साथ क्या करते हैं, क्रिया। ये क्या हो गया, लोहा मतलब धातु, ये क्या हो गया, वायु, ये क्या हो गया, जल या नमी की उपस्थिति में जब क्रिया करते हैं तो F E two O three into X H two O का निर्माण करते हैं। F E two O three और एक्स एच टू ओ क्या है ये? यह है आपका जलयोजित आयरन ऑक्साइड, जलयोजित आयरन ऑक्साइड जिसे हम नाम देते हैं क्या का, जंग का। ठीक है, जंग लग जाती है हमारे लोहे की धातुओं पर। ठीक है, तो ये क्या है आपका संक्षारण की अभिक्रिया कि जब आ, कोई धातु जल, वायु या नमी की उपस्थिति में क्रिया करती हैं तो धीरे धीरे नष्ट होना शुरू हो जाती हैं और उनके ऊपर जो एक परत चढ़ती है वो क्या है, जलयोजित आयरन ऑक्साइड, जिसे हम जंग के रूप में जानते हैं। ये जंग का सूत्र है, फॉर्मूला है। ठीक है, अब अगर जंग से क्या करना है, बचाव, तो संक्षारण से जो बचाव के उपाय हैं उनको देखते हैं। तो इसमें पहला क्या है, सभी करते हैं ये अपन घर पर, ये है आपका बार्निश करके, बार्निश वगैरह पोत देते हैं, पेंट कर देते हैं हम, है ना, हमारे कूलर पे, पंखे पे या फिर कुछ धातुओं पर, लोहे की वस्तुओं पर बार्निश या लगा के जो है पेंट करके हम उनको बचाते हैं। दूसरा क्या है, ग्रीस लगाकर, तो हम मोटरसाइकिल में या साइकिल में या दूसरे वाहनों में या बड़ी बड़ी मशीनों में ग्रीस लगाकर क्या करते हैं, संक्षारित या जंग लगाने से जो है हम क्या करते हैं, उनको बचाते हैं। ठीक है, अगला क्या है, गैल्वेनीकरण।
गैल्वेनीकरण एक अभिक्रिया होती है, एक प्रोसेस होती है, जिसके माध्यम से हम धातुओं को क्या कर देते हैं, उनके ऊपर किसी दूसरी परत को चढ़ा देते हैं। इसी प्रकार से एक और है, वो क्या है आपका विद्युत लेपन, मतलब एक धातु के ऊपर दूसरी धातु की परत का चढ़ाना। गैल्वेनीकरण में हम जीआई तार जानते हैं, जीआई तार का उपयोग के रूप से गैल्वेनीकरण के माध्यम से इसका निर्माण किया जाता है। और विद्युत लेपन में हम लोहे के ऊपर जो है जिंक या जस्ते की परत को चढ़ा देते हैं। और भी कई अभिक्रियाएं होती हैं और भी कई लेपन होते हैं। इसी से संबंधित एक और उपाय है जिसे हम बोलते हैं मिश्र धातु बनाकर। मतलब हम अगर धातुओं को संक्षारित होने से बचाना चाहते हैं तो हम उनमें कुछ मात्रा में दूसरी धातु को क्या कर देते हैं, मिश्रित कर देते हैं, जिससे धातुएं संक्षारित होने से बच जाती हैं। ठीक है, तो इस अध्याय से संबंधित जो है लगभग सभी क्वेश्चंस खत्म हो गए हैं। इसमें एक और क्वेश्चन आता है जो शायद इस बार 10वीं कक्षा की बोर्ड परीक्षा में आया था, विकृत गंधिता क्या है? क्या यही क्वेश्चन दूसरे रूप में पूछ लेते हैं कि खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से युक्त क्यों किया जाता है? तो चूंकि हम जानते हैं कि जब खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से युक्त इसलिए किया जाता है, अगर वह वायुमंडल में मुक्त अवस्था में रहेंगे तो ऑक्सीजन से क्रिया करके वो क्या हो जाते हैं, ऑक्सीकृत हो जाते हैं या अपचयित हो जाते हैं और धीरे धीरे करके नष्ट होना शुरू हो जाते हैं। और धीरे धीरे करके जब वो नष्ट होना शुरू हो जाते हैं तो उनमें से गंध आने लगती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, विकृत गंधिता। इसी कारण से उनको नाइट्रोजन से क्या किया जाता है, उपचारित किया जाता है। ठीक है, जो आपके चिप्स होते हैं, कुरकुरे वगैरह होते हैं, तो इनको खोल के अगर हम रख दें तो ये जल्दी खराब हो जाते हैं, गंध आने लगती है इनसे, इसलिए इन्होंने नाइट्रोजन जो गैस होती है वो भरी जाती है। जो हम चिप्स वगैरह के पैकेट को खोलते हैं तो जो गैस टाइप की निकलती है वो नाइट्रोजन गैस होती है, और इसी गैस के कारण जो चिप्स वगैरह होते हैं वो अधिक समय तक सुरक्षित रखे जा सकते हैं। ठीक है, ये हो गया आपका विकृत गंधिता वाला क्वेश्चन। तो लगभग सभी प्रश्न जो है समाप्त हो चुके हैं। ठीक है, इसमें अध्याय में कुछ क्वेश्चन आते हैं कुछ रासायनिक समीकरणों को संतुलित करने वाले, तो उनकी प्रैक्टिस आप जो है अध्याय से करते रहें, या फिर अगर कोई समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, इस पर भी हम कुछ वीडियो बनाएंगे। ठीक है, सब्सक्राइब जरूर कीजिए मेरा channel Hemant Sahu's study circle. धन्यवाद।